जय जीवदानी। Beauty with Astrology से मैं Kaamini Khanna एक बार फिर हाजिर आप सभी के समक्ष saptahik राशि भविष्य लेकर। मेष से लेकर Meen राशि तक का है राशि भविष्य, लेकिन उससे पहले आपको मैं आज होली की मुबारकबाद देती हूँ। बहुत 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 मुबारक हो आपको ये रंगों भरा त्योहार, और ये रंग आपके जीवन में तरह तरह की खुशियों के रंग लाएं, आपको ऐश्वर्य, सुख, संपदा, आरोग्य सबकी प्राप्ति हो। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, होली को ऐसे ना मनाइएगा कि तबीयत खराब हो जाए। कुछ गलत खान पान ना करिएगा जिससे आपकी तबीयत खराब हो, ना कोई ऐसे रंग यूज़ करिएगा जिसकी वजह से आपके ऊपर कोई त्वचा पर हानि हो और दूसरों को भी हानि हो, दूसरा कोई आपसे लड़ पड़े, झगड़े हो जाएं, मनमुटाव हो जाए, ये सब मत करिएगा। ऑर्गेनिक रंग यूज़ कीजिए। Happy Holi and happy Holi and happy Holi. इस सप्ताह में होने वाली घटनाएं, हुताशिनी पूर्णिमा, होली पूर्णिमा है आज और 12 तारीख को रात आठ बज के तेईस मिनट तक है पूर्णिमा। 13 तारीख मतलब कल है रंग पंचमी, रंग खेले जाएंगे। आज तो होली जलेगी, और जब होली जलेगी तो उसमें नारियल और थोड़ी सी सरसों पीली और थोड़ा सा आप जो चाहें वो रेवड़ियाँ डालते हैं लोग, कुछ लोग मीठा डालते हैं, डाल के आप चक्कर काट सकते हैं, अपने अंदर के पंच तत्वों को शुद्ध कर सकते हैं 3 बार चक्कर काट कर। सूर्य Meen राशि में प्रवेश कर जाएंगे शाम पाँच बज के बत्तीस मिनट पर, मतलब कि शुक्र के साथ सूर्य हो जाएंगे तो तुला राशि वाले और वृषभ राशि वालों को संभल कर रहना पड़ेगा, मन ना बुझे इसलिए महालक्ष्मी की पूजा करनी पड़ेगी। चंद्रोदय संकष्टी चतुर्थी है 16 को, तो चंद्रोदय रात दस बज के एक मिनट पर आपका व्रत खुलेगा जब आप चंद्रमा देखेंगे। 17 तारीख को बुध उदय हो जाएंगे, तो मिथुन राशि वाले और कन्या राशि वालों को राहत मिलेगी। अब सुनते हैं saptahik राशि भविष्य मेष से लेके Meen राशि तक वालों का। मेष राशि, मेष राशि के लिए लग्न में मंगल बने हुए हैं, इसलिए बहुत आनंद में हैं ये। द्वादश में शुक्र बुध इनकी लव लाइफ में थोड़ी सी अभी रुकावटें हैं क्योंकि वक्री शुक्र और अस्त शुक्र हो गए हैं। सूर्य खसक के आ रहे हैं तो लव लाइफ संभालनी पड़ेगी और फॉरेन से रिलेटेड काम जल्दी निपटा लें क्योंकि सूर्य खसकने से पहले बाद में थोड़ी सी आपको अड़चन हो सकती है। इसके अलावा आपके भाग्य की वृद्धि हो रही है, आपके जो विरोधी हैं वो सक्रिय हैं लेकिन वो पायस भी हैं और दिमाग गलत सोच रहा है, तो आपको सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि के लग्न का स्वामी शुक्र इन दिनों वक्री है और 5-6 दिन के लिए वो अस्त भी हो जाएगा, तब इनको महालक्ष्मी की पूजा करनी पड़ेगी। ओम महालक्ष्मी नमः के जाप करने चाहिए इनको। राहु जो है वो चतुर्थ में बैठकर आपको माताहत लोगों से परेशानी, मतलब कि जो हेल्पर्स है उनसे दिलवाता है। आपकी माँ की तबीयत अगर ख़राब है तो उसका भी ध्यान कीजिए, अपने पिता की तबीयत का भी ध्यान कीजिए, अपनी तबीयत का भी ध्यान कीजिए क्योंकि शनि 2-2.5 साल के लिए आपके अष्टम आ गए हैं। हालांकि अष्टम में शनि आयु की वृद्धि करते हैं, लेकिन फिर भी गैस से रिलेटेड, स्नायुओं से रिलेटेड, मज्जा संस्था से रिलेटेड, कोई नर्व से रिलेटेड प्रॉब्लम ना हो, इसका ध्यान रखिएगा। और जो वक्री शुक्र और जो आपके बुध बैठे हुए हैं वो उसकी वजह से आपको छुटपुट लाभ होता रहेगा और माइंड जो है आपका वो पायस हो रहा है। मिथुन राशि, मिथुन राशि के लिए अब दशम में आपके जो शुक्र बुध बैठे हैं वो एकदम से आपके लिए बहुत सारा काम लाए थे और फिर अभी काम खत्म हुआ, लेकिन आप घर के लिए रेनोवेशन वगैरह में लगे हुए हैं, अच्छी बात है, वो भी काम ही है। आपका पराक्रम बढ़ा हुआ है राहु की वजह से और काम भी बढ़े हुए हैं। ये राहु आपके लिए शुभ फलदायी है। चतुर्थ में जो गुरु है वो आपकी माता को खूब सारा काम भी दिलवाता है, खूब सपोर्ट भी दिलवाता है आपकी माता से आपको, लेकिन उनकी तबीयत का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और सप्तम में जो शनि है वो आपके पार्टनर और आपके घर वाले या घरवाली को एकदम स्टाउट बनाता है और वो अपने हिसाब से घर चलाते हैं या अपने हिसाब से बिजनेस चलाते हैं। कर्क राशि, कर्क राशि के लिए अब जो है आपके लग्न का स्वामी जो है ये जो है जब शनि से गुजरेगा तब आपको थोड़ा सा परेशानी हो सकती है, अदरवाइज ये मोमेंट कोई ख़राब नहीं है। और अभी आपको ढेर सारा पानी पीकर और ढेर सारी कहते हैं ना कि लिक्विड्स पीकर और छाछ और नारियल पानी और दूध और आप कह सकते हैं फ्रूट जूसेस, ये सब पीकर अपने दिनों को अच्छा करना है। इसके अलावा आपके भाग्य में बैठा हुआ शुक्र बुध में से शुक्र जो है वक्री हो गया, सूर्य अब प्रवेश कर जाएंगे, वो अच्छा है आपके लिए। और आपके पराक्रम को देखेंगे तो आपका पराक्रम बढ़ेगा और आपके भाग्य के भी उन्नति होगी। हाँ, मैं कह सकती हूँ अपनी माता की तबीयत का ध्यान रखिए और अपने पैसे को संभाल के रखिए। सिंह राशि, सिंह राशि के लिए लग्न में बैठा राहु इनको बड़े दिनों से परेशान किए हुए हैं। इनको गायत्री के जाप और साथ में सूर्य को जल चढ़ाना अति उत्तम है। आप आदित्य हृदय स्तोत्र पाठ भी कर सकते हैं। शनि माइंड पे बैठ के इनको कर्मठ बनाता है, जिद्दी बनाता है और ये बहुत सारे तापसी काम करते हैं। हो सकता है ये तपस्या भी करें। भाग्य में बैठा मंगल स्वग्रही होकर इनको कई सारे अवसर दिलवाता है काम के और वाणी इनकी मीठी बनी हुई है, परिवार इनका पायस बना हुआ है। सिर्फ इनको तबीयत संभालनी है, अपनी पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स और महिलाओं को यूट्रस से रिलेटेड प्रॉब्लम को अनदेखा नहीं करना है। कन्या राशि, कन्या राशि के लिए लग्न में बैठा गुरु अभी शादी के न्योते ला रहा है और शुक्र वक्री होकर सप्तम में जो बैठा है तो गलत चुनाव मत कीजिएगा। शादी के लिए एकदम हिसाब से बातचीत करके अच्छे से फिर किसी को हाँ बोलिएगा। अब जो है सूर्य खिसक कर आपके सन्मुख आ रहे हैं तो पूर्ण दृष्टि सूर्य की पड़ने से आपकी पर्सनालिटी में निखार आएगा। अगर आप कोई विद्या पढ़ाई या कोई पढ़ाने के या काउंसलिंग कंसल्टेशन के बिजनेस में हैं तो आपका बिजनेस बढ़ेगा। आप विरोधियों से सावधान रहें और विदेश रिलेटेड यात्राएं अभी टाल दें। तुला राशि, तुला राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी जो है शुक्र, वो स्वस्थ होकर षष्ठ में बैठा और अब वक्री हो रहा है, अस्त हो रहा है, तो आपको अपनी तबीयत का ध्यान रखना चाहिए। आपको अपने फूड हैबिट्स जो है वो बदलने पड़ेंगे। आप थोड़ा सा बॉयल पे चले जाइए, उससे अच्छा रहेगा। और जो सूर्य षष्ठ में आएगा तो शत्रुओं का बंदोबस्त तो करेगा, विरोधियों का, लेकिन साथ में आपको फॉरेन के लिए कोई अवसर प्राप्त होंगे। अगर काम अच्छा होगा तो ले लीजिएगा। पैसे गिर गिर कर आ रहे हैं आपको, थोड़े दिन आते हैं थोड़े दिन नहीं आते हैं, बट स्थिति अच्छी है आपके लिए। और आपके पार्टनर के स्थान पर जो मंगल बैठा हुआ है, आपके पार्टनर को थोड़ा क्रोधी बनाता है, आपके स्पाउस को थोड़ा क्रोधी बनाता है, लेकिन वो जो कहते हैं वो ठीक है। यात्रा आपकी जो है वो अच्छी हो रही है और आपको काम के नए नए अवसर प्राप्त हो रहे हैं। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लग्न का स्वामी स्वग्रही होकर मंगल षष्ठ में बैठा है। ये शत्रुओं का बंदोबस्त करता है, विरोधियों का बंदोबस्त करता है, लेकिन आप एक ध्यान रखें, शत्रु आपके काम क्रोध मोह लोभ अहंकारी होते हैं और कोई शत्रु नहीं होता। आपको अपने गुस्से से भी बचना है। और आपको एक बात और है कि विदेश रिलेटेड यात्राएं या प्रेम संबंधों में सुधार आएगा आपके। आपको ऋण या लोन लेना है तो आप ले सकते हैं, किसी को लोन देना है तो भी दे सकते हैं आप। दशम में बैठा राहु टेलीविज़न से रिलेटेड या और कोई काम दिलवाता है आपको जो मीडिया से रिलेटेड हो। और पैसे आपके रुके हुए हैं बड़े दिनों से, आप पैसों के लिए परेशान हैं, लेकिन परेशान ना होइए, आप पैसे शुरू हो जाएंगे क्योंकि आप कर्मठ हो गए, आपने काम करना ज़ोर से शुरू कर दिया, माइंड आपका रोमांटिक हो रहा है और व्यवसाय भी हो रहा है। तो स्थिति को एंजॉय कीजिए। सूर्य आकर माइंड पर आपकी सही सोच करवाएंगे। धनु राशि, लग्न में बैठा शनि आपको कर्मठ और सबकी परतें खोल देता है, आपको सबकी सच्चाइयां पता लगती हैं और आप धीरे धीरे सबको समझ के आप होशियार हो जाते हैं। आपके सूर्य खसक का चतुर्थ में आता है तो आपके बिजनेस में बढ़ोतरी होती है और आपके काम की रुकावटें बंद होती हैं। और आ, ये जो बुध जो खसक के आगे चला गया है Meen में, ये भी आपको काम दिलवाता है, खूब सारा सन्मुख देखता है आपके कर्म क्षेत्र को और आपको टेलीविज़न से रिलेटेड काम ऑफर होते हैं या और कई काम ऑफर होते हैं या मीडिया से रिलेटेड, तो उनको आपको स्वीकार करना चाहिए। मकर राशि, मकर राशि के लग्न का स्वामी अभी अस्वस्थ द्वादश में, लेकिन आपकी विदेश यात्राओं को सफल बना रहा है और आपकी तबीयत थोड़ी नासाज किए हुए है। मुझे ऐसा लगता है कि आपको महाकाल या महाकाली की पूजा करनी चाहिए और शुक्रवार शनिवार वाले दिन करनी चाहिए। आपकी हेल्थ खराब है, राहु से रिलेटेड कई भ्रम पैदा हो रहे हैं मन में, मुझे ये तो नहीं हो गया, मुझे वो तो नहीं हो गया, ऐसा कुछ नहीं है, भ्रम है। आप अपनी चेकअप वगैरह अच्छे से करा लीजिए। आप सूर्य को देखा कीजिए, सूर्य की पूजा आप नहीं कर सकते। वैसे जो पराक्रम में बैठा हुआ शुक्र बुध आपको विलासिता की ओर ले जाता है। आपके छोटे भाई बहन आनंद में हैं, वो मौज मजा कर रहे हैं, बड़े भाई बहन आपको सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन जो शुक्र वक्री हुए हैं उनकी वजह से आपका थोड़ा काम रुक सकता है और माइंड परेशान हो सकता है। कुंभ राशि, कुंभ राशि के लिए लग्न में बैठा सूर्य अब खसक जाएगा आगे और आपके लिए पैसों की संदेशे लाएगा। परिवार में लोग सही सलाह देंगे आपको और जो लग्न में बैठा केतु आपको परेशान कर रहा है उनके लिए आप किसी भी श्वान को डाल सकते हैं बिस्किट के टुकड़े। आपका पराक्रम बढ़ेगा, आपका तेज बढ़ेगा, आप काम करेंगे। आपके छोटे भाई का बहुत, छोटे भाई बहनों का बहुत अच्छा होगा।
आपका भाग्य भी थोड़ा सा प्रबल होगा और पैसे तो आपको आ रहे हैं शनि के लाभ में होने की वजह से, क्योंकि वहाँ पर वो कारक बन के बैठा है। दूसरे गुरु जो है वो अष्टम में बैठ के आपकी तबीयत थोड़ी ख़राब करता है, स्पाउस से जो आपकी अनबन है उससे बचें, तोल मोल के बोलिए। Meen rashi, Meen rashi के लिए लग्न में बैठा बुध इनको अब व्यवसायी बनाता है। ये सन्मुख इनके पति या पत्नी के स्थान को देखता है तो उनसे आपकी पटती बहुत है। ये आपके शादी का उचित समय है, आप शादी कर सकते हैं। आपके परिवार में पैसे भी आ रहे हैं, खुशी भी छा रही है, लेकिन आपको गुस्सा चढ़ रहा है और आप गुस्से में बात कर रहे हैं, इस बात पर आप चेक कीजिए। अब जो सूर्य खसक कर आपके लग्न में आएंगे उसकी वजह से आप तेजस्वी ओजस्वी हो जाएंगे, लेकिन तबीयत को आपको संभालना पड़ेगा। यात्रा में कोई कष्ट ना आए इस पर ध्यान देना पड़ेगा। विरोधी अभी आपके बने हुए हैं और प्रेम संबंधों में आपके अब सूर्य के खसकने से, Meen में आने से सुधार आएगा। मैं Kaamini Khanna बता रही थी आपको Mesh से लेकर Meen rashi तक का saptahik राशि भविष्य 12 तारीख से लेके 19 तारीख तक का। फिर मिलेंगे इसी तरह saptahik राशि भविष्य बताने के लिए आपको। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार। Beauty with Astrology का नारा है कि पौधे लगाइए और वृद्धों की सेवा कीजिए। अगर कोई वृद्ध दूसरे भी हैं, अगर उनको कोई ज़रूरत है तो उनकी मदद कीजिए। यही लोग आपको बचपन में आपका ध्यान रख रहे थे, उनके नाम से कई आपके काम हो जाते थे, अब आपके नाम से उनके काम हो जाने चाहिए। God bless you, take care.